Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET PG का रिजल्ट आ चुका है और अभी कुछ ही दिनों में Counseling स्टार्ट हो जाएगी। तो जैसे ही ये Counseling स्टार्ट होती है हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आपको आपकी रैंक पर कौन सा कॉलेज मिलेगा, कहाँ पर आपको कॉलेज मिल सकता है, कौन सी बेस्ट ब्रांच मिल सकती है, कितनी रैंक पर मिल सकती है और क्या मार्क्स पर मिल सकती है, कौन सी कैटेगरी में। तो ये जानने के लिए हमने आपके लिए बुक तैयार की है और इस बुक की मदद से आप अपने Counseling आसानी से करवा सकते हैं। इसमें पहले मैं यूजी की बुक लिखते आ रहा था, लेकिन इस साल से पीजी की बुक भी पब्लिश की है। ये आपके लिए काफी फायदेमंद रहेंगी अगर आप पीजी में admission देख रहे हैं तो। इससे आपको एक Idea लग जाएगा कि आपको कौन सी ब्रांच बेस्ट मिल सकती है, कितनी रैंक पर कौन सी ब्रांच किस स्टेट में कौन सी कॉलेज मिल सकती है, क्योंकि अभी आपके पास में रैंक आ चुका है। तो इसके लिए मैं आपको पूरा प्रोसीजर समझा देता हूं कि कैसे आपने चेक करना है और क्या-क्या फैसिलिटी इस बुक में अवेलेबल है। मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी इसमें। तो ये जो Counseling गाइडेंस है इसमें all india quota के बारे में समझा रखा है। all india quota के बारे में इसमें सब कुछ समझा रखा है। all india quota के साथ साथ सेंट्रल यूनिवर्सिटी जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी है, AMU है, BHU है और इसमें साइकेट्री रांची है, तो ये इन सब के बारे में समझा रखा है। साथ ही साथ डीएनबी के बारे में भी बहुत अच्छी तरह से इसमें समझाया है। इसमें MD, MS, diploma courses, DNB diploma, इन सब के बारे में अच्छी तरह से समझाया है। अब इसमें क्या-क्या समझाया है वो मैं आपको यहाँ पर ब्रीफली बता देता हूँ, आपको कैसे-कैसे इससे फायदा हो सकता है। इसमें एक तो सबसे पहले Counseling के बारे में समझाया गया है कि आपको Counseling कैसे करवानी है, कौन-कौन सी Counseling होती है, किस प्रकार से Counseling करवानी है। इसमें प्रीवियस ईयर की मार्क्स वर्सेस रैंक दे रखी है कि कितने साल पर कितनी मार्क्स पर कितनी रैंक थी, तो ये प्रीवियस ईयर का इसमें डाटा दे रखा है। इसमें लिस्ट दे रखी जो MCC द्वारा कौन-कौन से एमडी, एमएस और डिप्लोमा course में admission करवाया जाता है। इसके बारे में आपको जानकारी बहुत ही जरूरी है, क्योंकि कौन-कौन से course हैं, कौन-कौन सी ब्रांच हैं जिनमें आपको admission मिल सकता है और MCC द्वारा इसकी कौन-कौन से Branch में Counseling करवाई जाती है, admission दिया जाता है। ऐसे ही डीएनबी course के लिए है लिस्ट इसमें कि ये ये course डीएनबी course हैं जो MCC द्वारा ऑफर किए जाते हैं। इसमें इसके बाद में all india quota की Seat Matrix दी गई है, एमएस, एमडी, डिप्लोमा और ये डीएनबी के लिए भी Seat Matrix दी गई है। ये स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दी गई है, स्टाइफंड दिया गया है, स्टाइफंड, एनुअल fees दी गई है all india quota की, सेंट्रल यूनिवर्सिटी की और डीएनबी कोटा की। तो इस प्रकार से इसमें ये सारी चीजें दी हुई हैं। अब इसमें लास्ट Cutoff दी गई है कैटेगरी वाइज। इससे आप ये Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन से स्टेट में लास्ट में कौन सा कॉलेज मिल सकता है, किस कैटेगरी में। ये एक लिस्ट आपके लिए बेनिफिशियल है यहाँ पर।
इसके बाद हर एक ब्रांच की category wise, college wise, round wise cut off दे रखी है। यहाँ पर राउंड वाइज कट ऑफ दे रखी है, जिससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको इस कैटेगरी में, इस राउंड में यहाँ पर admission मिल सकता है, क्योंकि पिछली रैंक में और इस रैंक में seat मिलने पे सेम सा ही प्रोसीजर होगा, यानी कि ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। तो इससे आप Idea लगा सकते हैं कि आपको कहाँ admission मिल सकता है। अब आप देख कैसे सकते हैं, ये क्या-क्या देख सकते हैं ये मैं आपको बताऊं। अब देखो यहाँ Seat Matrix दे रखी है all india quota के लिए, Seat Matrix है यहाँ पर एमडी, एमएस, डिप्लोमा कोर्सेज के लिए। इसके बाद में इस प्रकार से स्टेट वाइज बॉन्ड डिटेल दे रखी है, कौन से स्टेट में बॉन्ड है कौन से में नहीं है एमडी एमएस के लिए, ये सारी डिटेल दे रखी है। अब इसमें स्टाइफंड दे रखा है, एनुअल fees कितनी है, तो ये भी सारा इसमें सब कुछ समझाया गया है। अब इसमें stipend, annual fees central university के लिए दी गई है, डीएनबी कोटा के लिए दी गई है, यानी कि हर एक ब्रांच के लिए इसमें सब कुछ समझाया गया है इसमें। अब सभी ब्रांच के लिए इसमें कट ऑफ दी गई है, सभी कैटेगरी के लिए और सभी राउंड में। देखो ये कट ऑफ इस प्रकार से दी गई है, मैं आपको यहाँ पर ये समझा देता हूँ। जैसे कि मान लो वर्धमान महावीर है, कैटेगरी यहाँ ओपन है, इससे नीचे ओबीसी, ईडब्ल्यूएस सभी कैटेगरी की, ओपन कैटेगरी की एमडी रेडियो डायग्नोसिस में वर्धमान में first round में ऑल इंडिया रैंक 13 गई थी, पिछले साल का ये है। second में कोई कॉलेज अलॉट नहीं, थर्ड में कोई, क्योंकि आगे seat वैकेंट ही नहीं होके आई है इन कॉलेजेस में। तो आप ये भी Idea लगा सकते हैं कि इनमें जो फर्स्ट में कॉलेज मिल जाती है टॉप की, वो कॉलेज मिल जाती है, बाद में कॉलेज नहीं मिलती है। तो इस प्रकार से आप एक Idea लगा सकते हैं आपकी रैंक क्या है, उस रैंक पर जैसे कि मान लो आपकी रैंक 32 है तो इस रैंक पर ये ये कॉलेज मिल सकते हैं, इससे नीचे ये कॉलेज मिले हुए हैं तो वो तो आपको मिल ही जाएंगे, इससे ऊपर भी ये कॉलेज हैं और आपका ये कॉलेज आ रहा है। इसमें first round में ये कॉलेज मिला था, second में इतना डिफरेंस रहा था, फर्स्ट में 132, second में 185, थर्ड और फोर्थ स्टेप में मिला नहीं था, क्योंकि ये टॉप कॉलेज हैं तो आगे seat इनमें वैकेंट रहती नहीं है। तो इस प्रकार से आप एक Idea लगा सकते हैं, पूरा सभी ब्रांचों का Idea लगा सकते हैं। ये तो मैंने आपको एक एमडी रेडियो की बताई है डायग्नोसिस की। इस प्रकार से ओबीसी कैटेगरी में भी इसी प्रकार से सेम दे रखा है, तो इस ओबीसी कैटेगरी में भी देख सकते हैं। और इसके बाद में दूसरा जैसे रेडियो डायग्नोसिस में डिप्लोमा है, तो डिप्लोमा में ओपन कैटेगरी की कौन सी कॉलेज में क्या कट ऑफ रही थी, ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो इससे आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी ब्रांच मिल सकती है, कौन से स्टेट में मिल सकती है, कौन सी कॉलेज मिल सकती है, वो पिछले साल first round में कितनी रैंक पर मिली थी, जो पिछले साल मिली थी वही इस बार भी मिलने की, क्योंकि रैंक में फर्क नहीं पड़ता है, रैंक थोड़ा बहुत ही फ्लक्चुएट होता है, इसमें ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है।
अब जैसे कि मान लो मैंने यहाँ डिप्लोमा रेडियो डायग्नोसिस का ओपन कैटेगरी का बताया है, यहाँ पर ओपन कैटेगरी की ये कट ऑफ डीएनबी कोटा के लिए है, ये डिप्लोमा कोर्सेज के लिए है। तो इस प्रकार से आप इसमें देख सकते हैं, एक पूरा कैलकुलेशन निकाल सकते हैं, एक व्हाइट पेज पर लिख सकते हैं आपकी मेरे को इन इन Branch में ये ये कॉलेज मिल सकती है। ये बुक आपके लिए काफी बेनिफिशियरी शामिल होगी इसमें। अब इसमें पीडियाट्रिक्स में देखते हैं हम ओबीसी कैटेगरी में, इसी प्रकार से इसमें भी सारा समझाया गया है, first round, second round, third round. तो ये मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, बाकी इस बुक में बहुत कुछ है। आपको डीएनबी कोटा में देखना है, आपको ऑर्थो में देखना है, ओपन कैटेगरी में कौन सी रैंक पर कौन सा कॉलेज मिला हुआ है। ये बुक मैंने बड़ी मेहनत से बनाई है दोस्तों, और एक ही जगह आपको सब कुछ मिल रहा है। कहने का मतलब आपको सारे राउंड एक ही जगह मिल रहे हैं, कैटेगरी एक ही कैटेगरी में कौन से कॉलेज में क्या Cutoff रही है। जैसे कि डिप्लोमा है टीबी एंड चेस्ट इसमें है, फैमिली मेडिसिन में है, तो ये सारी की सारी Cutoff दी गई है, जिससे आप एक Idea लगा सकते हैं। जैसे MCS neuro surgery six year course है और डायरेक्ट सिक्स ईयर न्यूरो सर्जरी का इसमें ओपन कैटेगरी में ही seat होती है, तो ये सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है। तो Cutoff से आप एक Idea लगा सकते हैं कि आपको कौन सी कॉलेज मिल सकती है, कौन सी कैटेगरी में, कौन से स्टेट में कौन सी Branch मिल सकती है, जिसकी fees क्या होगी, ये सारा सब कुछ समझा दिया है, जिससे आप पूरा एक Idea लगा सकते हैं इस बुक से। अब Counselling प्रोसेस भी दिया गया है इसमें, first round की कंडीशन क्या है, कितनी fees जमा होगी, कैसे कैसे आपको Counselling करवानी है, इस फ्लो चार्ट से भी समझा दिया गया है कि ऐसे ऐसे आपको first round में ज्वाइनिंग से फ्री एग्जिट है, कोई नुकसान नहीं होगा। second round में आपको ज्वाइन करनी पड़ेगी, नहीं तो सिक्योरिटी मनी का नुकसान है। तो इस प्रकार इसमें सारा first round में क्या कंडीशन है, ये पॉइंट वाइज मैंने सब कुछ समझा रखा है, जो आपको कहीं नहीं मिलेगा इस बुक के अलावा। जो मैं यूजी की बुक लिखता था वो स्टूडेंट के काफी हेल्पफुल रहती थी। इसी विचार काफी स्टूडेंट का मेरे पास में ऐसे कमेंट्स आ रहे थे, क्योंकि 2016 से मेरे साथ बच्चे जुड़े हुए हैं, तो उनका अभी mbbs कंप्लीट हो गया है, वो पीजी के admission सर्च कर रहे हैं, तो उनके लिए ये बुक काफी हेल्पफुल रहेगी। और उन्होंने मेरे को कमेंट्स लिख के काफी बार बोला है कि सर जिस प्रकार से आप यूजी की बुक लिख रहे हैं, इस प्रकार से पीजी की बुक भी पब्लिश कीजिए ताकि हमारे को फायदा हो सके। अब इसको डाउनलोड करने के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही मोर पर क्लिक करेंगे आपको इन बुक्स का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर जैसे यहाँ मैंने ऊपर ऊपर पीजी की बुक का लिंक दे रखा है, ये जो मैंने आपको सब कुछ समझाया है वो पीजी की बुक में मिल जाएगा, और ये नीचे यूजी की बुक का लिंक दिया गया है। इसको आप हमारी वेबसाइट है W W W dot Chopra education dot in से भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप डाउनलोड पेज पर पहुंच जाएंगे, तो वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी इस बुक के बारे में, ताकि आप पीजी की Counselling अच्छी तरीके से करवा सकते हैं, आपको हर चीज का नॉलेज हो सके, कौन सी कॉलेज आपको कितने Marks पर कहां पर मिल सकती है, कितनी रैंक पर मिल सकती है, ये सारा सारा आपको Idea हो जाएगा इसमें। तो बाकी अपडेट्स के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी। जैसे ही Counselling स्टार्ट हो जाएगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।